दोस्तों बात करेंगे क्लोरफेनिरामाइन के बारे में कि ये क्या होता है, किन किन बीमारियों में चलता है, कैसे काम करता है, साइड इफेक्ट क्या हो सकता है, डोज क्या होगा, सावधानियां क्या रखनी है, सब कुछ जानेंगे वीडियो में, तो वीडियो को पूरा देखें संपूर्ण जानकारी के लिए। तो शुरू करते हैं दोस्तों। क्लोरफेनिरामाइन कोई नया मॉलिक्यूल नहीं है, हर एक आरएमपी डॉक्टर, छोटे से छोटा डॉक्टर, बड़े से बड़ा एमबीबीएस सर्जन इस मॉलिक्यूल को यूज़ करता ही है। नॉर्मली इसको CPM के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इतना क्लोरोफेनरामाइन कोई नहीं बोलता, CPM बोल देते हैं, काम चल जाता है। तो ये जो CPM है आपको टैबलेट के फॉर्म में, कैप्सूल के फॉर्म में और इंजेक्शन के फॉर्म में भी मिल जाता है, सायरप भी मिल जाता है, इसका हर एक फॉर्म इसकी अवेलेबल है। आई ड्रॉप, ईयर ड्रॉप भी आते हैं। तो क्लोरोफेरामाइन कई नामों से मार्केट मिलता है। पहले अपन ब्रांड नेम समझते हैं ताकि आपको आसानी हो जाए। प्राइटोन, ऑप्टिजिंक, CPM, हिस्टा ट्वेल्व या एल्डेक्स, बहुत सारे नाम से आता है मार्केट में। ये जो क्लोरोफेनरामाइन है, chlorpheniramine maleate पूरा नाम है इसका बेसिकली। तो chlorpheniramine maleate ये एलर्जिक रिएक्शंस में दिए जाने वाला सबसे बेस्ट मॉलिक्यूल माना जाता है। हालांकि सिट्राजिन वगैरह चलता है, लेकिन ये भी दिया जाता है। इसको ज़्यादा इसलिए नहीं चलाते क्योंकि इससे थोड़ी नींद ज़्यादा आती है। सिट्राजिन से भी आती है लेकिन उससे कम आती है, इससे स्लीपनेस ज़्यादा आती है, ठीक है। तो अभी बात करते हैं कि यूजेस कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं, क्लोरफेनिरामाइन को कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं। एलर्जिक रिएक्शंस हो रही हैं, एलर्जिक कंडीशंस हो रही हैं, कैसी भी एलर्जी हो रही हो, पैथोजन के कॉन्टेक्ट में, सॉरी एलर्जन के कॉन्टेक्ट में आया, आपको खुजली चलने लगे, लाल चकत्ते हो गए, नाक बहने लगी, आंखों में पानी आ गया, किसी भी तरह की एलर्जी हो, वहाँ पे अगर CPM देते हैं, टैबलेट, इंजेक्शन, सायरप, तो वो कंट्रोल हो जाता है, ठीक है। इसके अलावा कॉमन कोल्ड, सर्दी जुकाम हो जाता है नॉर्मली लोगों को, सर्दी जुकाम भी एक एलर्जिक कॉज की वजह से होता है, तो ये है। दूसरा राइनाइटिस, साइनोसाइटिस, ये जो समस्या है ये भी आ, बोलना चाहिए हे फीवर बोल सकते हैं। इसके अलावा राइनाइटिस, हे फीवर एक ही बात है, तो इनमें भी इसको दे सकते हैं। साइनस कंजेशन, कई बार क्या होता है कंजेस्टेंट हो जाता है, मतलब कि साइनस के अंदर बहुत ज़्यादा कंजेशन हो जाता है, तो उसमें भी इसको चलाया जा सकता है, वहाँ पे भी ये अच्छा रिजल्ट देगा, ठीक है। तो एलर्जी किसी भी चीज़ से हो सकती है, धूल से, मिट्टी से, खाने की चीज़ों से, एनिमल से, तो वो एक अलग कंडीशन होती है। लेकिन कई बीमारियों के चलते, कोई वायरल संक्रमण के चलते आपको कॉमन कोल्ड है, रनिंग नोज है, तो वहाँ पे CPM ऐड कर देते हैं, ठीक है, तो वो कवर कर लेता है। बात करें काम कैसे करता है, mode of action, mechanism of action क्या हो सकता है, तो नॉर्मल सा इसका सिट्रीजिन जैसा काम है, सिट्रीजिन जैसा काम होता है। हमारी बॉडी में पाए जाते हैं कुछ रिसेप्टर्स जिन्हें बोलते हैं हिस्टामाइन रिसेप्टर्स, H1, ठीक है, H1 receptors होते हैं। इनसे क्या निकलता है, हिस्टामाइन निकलता है। और ये हिस्टामाइन कब निकलता है, जब जब आप किसी एलर्जन के कांटेक्ट में जाएंगे, तो ये हिस्टामाइन के द्वारा ही ये सब होता है कि नाक बहने लगी, छींकें आने लगी, खुजली चलने लगी।
तो ये क्या करता है, ये जो क्लोरफेनरामाइन है एच वन रिसेप्टर पर जाके बाइंड होता है और वहाँ से हिस्टामाइन के सीक्रेशन को रोकता है, ब्लॉक करता है। तो जब हिस्टामाइन नहीं निकलेगा तो एलर्जी भी ख़त्म हो जाती है। बात करेंगे कि भाई कुछ सावधानियों की, तो सावधानी ये कि भाई अगर इसको यूज़ कर रहे हैं तो मशीनरी वगैरह पे काम नहीं करना चाहिए, ड्राइविंग नहीं कर सकते क्योंकि चक्कर आएगा, आदमी गिर जाएगा, दिक्कत बढ़ जाएगी, ठीक है। तो कोई हैवी मशीनरी ना यूज़ करें, शराब के साथ तो बिल्कुल भी ना लें। बात करें कुछ कॉन्ट्राइंडिकेशंस की, तो पेप्टिक अल्सर अगर किसी को है तो उसको नहीं देना है, ठीक है। ग्लूकोमा है किसी को तो उसको भी नहीं देना है, ठीक है। प्रेगनेंसी में सेफ है, ऐसा कोई ज़्यादा खास इसका कॉन्ट्राइंडिकेशन नहीं है, बट फिर भी एक बार डॉक्टर की सलाह ले लो तो कोई बुरी बात नहीं है। बात करेंगे साइड इफ़ेक्ट की कि इसके साइड इफ़ेक्ट्स ज़्यादा होते हैं, थोड़े सिट्राजिन से ज़्यादा होते हैं, इसलिए इसको थोड़ा अपन कम ही यूज़ करते हैं। तो मुंह सूख जाएगा, ड्राई माउथ, स्लीपनेस, नींद आएगी, ड्रॉसीनेस, चक्कर सा बना रहेगा शरीर में ना, नोजिया, उल्टी हो सकती है, वॉमिटिंग, ये सब होगा। उसके अलावा कॉन्स्टिपेशन, पेट में ऐसे कब्ज हो जाएगी, ठीक है ना, कब्ज, वीकनेस, कमजोरी से फील हो सकती है अगर ज़्यादा लंबे समय तक इसको इस्तेमाल करते हैं तो। तो ये इसके कुछ साइड इफेक्ट होते हैं। बात करें इसके डोज की, तो मार्केट में इसका फोर मिलीग्राम का टैबलेट आता है और सिरप भी आता है टू मिलीग्राम पर एम एल का, है ना। तो एडल्ट है तो उसको फोर मिलीग्राम का टैबलेट दिया सकता है। बच्चा है छः से बारह साल की एज है तो उसको अपन दो मिलीग्राम देंगे, उसका आधा डोज देंगे। तो हर छः घंटे में इसको रिपीट कर सकते हैं, ऐसा कि सुबह दस बजे दिया तो फिर आप दोपहर में दो बजे दे सकते हैं, या शाम को छः बजे, मतलब छः घंटे का गैप होना चाहिए। फोर मिलीग्राम की टैबलेट छः छः घंटे के हिसाब से दे सकते हैं, ठीक है। तो बच्चों में भी यही रहेगा, सिर्फ आधा डोज हो जाएगा, टू मिलीग्राम हो जाएगा। इंजेक्शन की बात की जाए तो इंजेक्शन आता है टेन एम एल पर टू एम एल के हिसाब से इंजेक्शन भी आता है, तो वो भी आईवी इंट्रामस्कुलर लगा सकते हैं, इंट्रावीनस भी लगा सकते हैं और सबक्यूटेनियस भी लगा सकते हैं। और डिपेंड करता है सीवियरिटी क्या है। कई लोगों के ऐसे बहुत तबीयत से खुजार चलती है, खुजलाते हैं बहुत भयंकर, रोने लगते हैं खुजला खुजला के, तो उनको लगा सकते हैं सीपीएम, लगता ही जाहिर सी बात है। तो वहाँ पे भी इसको इंट्रामस्कुलर लगा सकते हैं या आईवी लगा सकते हैं। तो इंजेक्शन बहुत कम यूज़ किया जाता है। तो आप समझ गए होंगे क्लोरफेनरामाइन क्या है। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, नए हैं चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करें, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। और आप देख रहे थे Gyanear द मेडिकल चैनल, मैं हूं शिवम। तो मैं मिलता हूं अगले वीडियो में। सो जय हिंद, वंदे मातरम।